तो चो आज हमारा question है एक्ष्रेस्ट दा fallen as decimal fraction हमें इसको किस में करना decimal fraction में करना ठीक है अब decimal में कैस होगा भाई 3 upon 10 है ठीक है हमारा 3 upon 10 है तो हमें numerator में हमारा कितना है 3 है और denominator कितना है 10 है तो मुझे इसको 10 से divide करना 10 से हमें divide करना 3 को तो अब यह 10 है यह 3 है छोटा है तो हम यहां क्या करेंगे decimal लगाएंगे यहां 0 बढ़ जाएगा 10 की टेवल 30 तक बोलो 10 3 है कितना होता 30 यह से decimal बढ़ाते हैं यहां में सा 1 0 बढ़ जाता है ठीक है तो हमारा answer क्याएगा point 3 आ गए 26 अपॉन 100 है पाई 100 से divide करना किसको 26 को अब यहां 3 डिजेट है यहां 2 है तो एक decimal लगाएंगे यहां 0 बढ़ जाएगा होई 100 कितना हो जाएगा 200 हो जाएगा यह 0 का 0 यह 6 यहां जब decimal लगो ओता तो जैसे यहां 0 बढ़ना तो हर स्टेप है एक स्टेप में एक ही 0 बढ़ेगा एक decimal से तो यहां भी हम बढ़ा सकते हैं तो हंडेट से कितना हो जाएगा 600 तो कितना आजएगा 0.26 हमारा आंसर आजएगा यहां 0 लगा सकते हैं अब आगे पॉइंट से पहले इस 0 को कोई मतलम ने हो तो आप लगा सकते हैं ओके अब यहां 39 अपॉन कितना है 100 है भाई 100 से डिवाइड देने कितने को 39 को यहां पॉइंट लगेगा तो यहां 0 बढ़ जाएगा 100 3 कितना हो जाएगा भाई 300 2009 जब हमारे यहां decimal लगा उता तो हमारे हर स्टेप है एक स्टम में 1 0 बढ़ आ सकते हैं यहां पर हमने 1 0 बढ़ आया अब दूस्रे स्टप आगे तो यहां पर हमें 1 0 बढ़ आ सकते हैं तो 109 जाएगा 900 हो जाएगा 0.39 हमारा क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा अब दोगो 3 upon 4 इड़ में मुझे 4 से डिवाइड करना 3 को यहां पर point लगेगा 1 0 बढ़ जाएगा 4 7 जा 28 हो जाएगा कितना हो जाएगा 4 7 जा कितना हो जाएगा 28 10 में से 8 गए कितना हो जाएगा 2 बच्चा ठीक है अब यहां डेस यहां 2 हो गए 2 में 2 गए 0 decimal लगए तो 0 बढ़ जाएगा हर इस्टप पर 1 0 बढ़ आ सकते हम 4 5 जा कितना हो जाएगा 20 तो हमारे क्या जाएगा 0.75 ओके यहां देखो 6 upon 5 है तो 5 से डिवाइट कर दो बच 6 को पॉइंट लगएगा 0 आएगा ठीक है पहले तो sorry पहले हमारा 5 upon कितना है 6 है तो 5 हो जाएगा 5 हो जाएगा अब यहां अब यह एक पॉइंट लगएगे हैं 0 5 तो जाएगा 10 तो कितना आएगा 1.2 यहां देखो भाई 1.000 से डिवाइट करना 6 को हमने एक पॉइंट लगा है एक 0 बटा अभी भी यहां छोटा है तो यहां देखो एक पॉइंट से सिर्फ 0 बटेगा एक की 0 बटेगा अब एक 0 होड चाहे तो यहां 0 लगाना तो यहां 0 बटेगा अभी चोटा है तो एक होड जिरो लगाएंगे 1-0 से पही जिरो दोसर जिरो लगाएंगे तब यहां 0 बटेगा देखो इस पॉइंट से यह वाला 0 बटा तो हंडेट से यह वाला 0 बटा तो हंडेट सिख्जा कितना होगा 6000 1000 शिख्जा 6000 तो कितना 0.006 okay